नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं आप लोग आज का Lovetip. मैं हूं आपके साथ आपका लव फ्रेंड सन्तोष संतोषी। दिनांक 11 अक्टूबर दिन सोमवार का Lovetip. एक ऐसा प्रयोग, एक छोटा सा ऐसा प्रयोग जो आपके लिए तमाम बड़े रास्ते खोलेगा, तमाम शुभत्व प्रदान करेगा, कुछ बहुत बड़ा कर सकता है, कुछ बहुत अच्छा कर सकता है, आपके लव लाइफ को तरोताज़ा कर सकता है। भाई इसमें शुक्र की शुभता और बुध की ताजगी भी होती है। बुध बहुत ताज़ा प्लेनेट है। क्यों? क्योंकि राजकुमार है, छोटा है, बिल्कुल पैदा हुआ बच्चा है, बालक है, प्रकृति है, हरियाली है बुध। तो बुध और शुक्र का कॉकटेल आप तक पहुंचता है Lovetip के रूप में। यकीन मानिए यह कोई टोटका नहीं है, हवा नहीं है, ऐमी नहीं है, यह सार गर्भित है, इसमें गहराई है। एक एक तथ्य को उस दिन के नक्षत्र स्वामी की ग्रहीय स्थिति और उस पर पड़ने वाले ग्रहों की दृष्टि से मैं सिद्ध कर सकता हूं। ठाकुर जी की कृपा है, छाती ठोक के बोलता हूं, आए कोई माई का लाल जिसने दूध पिया हो। With due respect. तो मित्रों, इसे किया करिए और कराया करिए, कर भला तो हो भला। आइए आज का Lovetip बताते हैं। आज ज्येष्ठा और मूल दो दो नक्षत्र रहेंगे, तो बुध के तो दोनों आ गए यहां पर। तीन दूर्वा के टुकड़े, तीन दूर्वा के टुकड़े तुलसी के नीचे की मिट्टी हल्का सा उस पर लगाकर और उल्टी नाक की सांस इस पे छोड़ते हुए तीन बार, तीन ही बार उनका नाम लेना है। किसका? आपके पति का या पत्नी का, प्रेमिका का या प्रेमी का। बहुत प्यारा सा प्रयोग है। दस लोगों को अगर आपने इसे शेयर किया तो आपके लिए शुभत्व बढ़ जाएगा, उनका दशांश अंश आपको मिलेगा। तो दस लोग तक पहुंचाया करिए, विवाहितों के पास पहुंचाइए, चाहे जिस पे जाइए, आपके लिए पॉजिटिव है। अब बात कर लेते हैं आज की तीन लकी राशियों की। नंबर तीन पर आज की लकी राशि है वृषभ राशि, नंबर दो पर कुंभ राशि, नंबर एक पर धनु राशि। वृषभ, कुंभ, धनु, शुभकामनाएं। सावधान होने वालों में एक नंबर पर वृश्चिक राशि, दो नंबर पर कर्क राशि, तीन नंबर पर मिथुन राशि।
वृश्चिक, कर्क, मिथुन, आप तीनों को आज थोड़ा सा सावधान होना है, कुछ समस्याएं आ सकती हैं। कल परसों नरसों, बारह तेरह चौदह को कल परसों और नरसों तीन दिन हम लखनऊ में हैं। मुलाकात करने के लिए अवसर आपके पास अच्छा है। किसी भी तरह की जानकारी चाहिए, जानकारी के लिए आइए, भाग्य बदलवाने नहीं, भाग्य नहीं बदलता, सिर्फ जानकारी के लिए आइए जिससे तैयारी कर सके। Thank you so much. नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।